तो आपको यह करना है एक नाउन जो है आपका यह बता रहा है कि एक व्यक्ति है या एक वस्तु है तो यह वह आपकी सिंगूलर हुई और एक वो संग्या जो है आपको कहना चाहरे एक से जादा व्यक्ति है या कोई वस्तु है तो आपका प्लूरल है ठीक है तो इस तरह से हमें यह करना है जैसे यह दिया है सिंगूलर वन कैड बहुत सारे तो प्लूरल लेफ बहुत सारे लीफ्स तो हो गया अ लीव ठीक है लीव्स अब देगे सबसे पहले मतलब एफट के एफट जाएगा और भी एस लग जाएगा ऐसे राइट दप्लूरल फ्रॉम इच वान इच नाउं पर्सन में पर उपल मन मन एट लग जाएगा में वुमन में भी सेन दब्लू ओ अमें लाइफ लाइफ सेल्फ सेल्फ लीफ लीफ माउस माईस फिश फिश गूस गूस गीस डियर डियर इसके हैसी रिंग आप सेकेंड है आपका ड्रो अलाइन अंडर इच नावन आपको लाइन खीचनी है नावन में गगर आपका है राइट एंस एस करना एस पर सिंगुलर एंड सी करना है पी फोग लूर्ल आउज देटरिप टु दा माउंटेंस वस फान तो इसमें जो आपका क्या है mountains है तो यह plural है P the visitors came from around the world तो यह visitors भी आपका P है my friend collected rocks my friend एक ही friend है तो आप कह सकते हो यह singular है and rocks plural इसके बाद फूर्थ है अपका the smallest stones were found by the stream the smallest छोटे stones next there were rare gems at the museum and the most valuable ones were display in cases and the guide said that rocks are made of minerals minerals तो इस तरह से आपको कर लेने हैं यह सभी जो singular है उसमें S डालना है जो plural है उसमें P डालना है तो यह जो line है उसमें आप लिख होगे फिर ठीक है चलिए thank you very much okay bye bye have a nice day